हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। आप कुछ ही मिनट में ये जानने वाले हैं कि अपना बिजली का बिल कैसे चेक करें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अपना बिजली का बिल कैसे जमा करें। तीसरी चीज़, बिजली का बिल मैं जो जमा कर रहा हूँ वो मेरा बिजली का बिल सही आया है गलत आया है, वो चीज़ मैं बताने वाला हूँ। चौथी चीज़, बिजली बिल अकाउंट नंबर शहरी क्षेत्रों में तो 10 अंक का होता था और ग्रामीण क्षेत्रों में 12 अंक का होता था। वो आपको कैसे 10 अंकों में चेक करना है वो भी चीज़ बताऊँगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक लाइक कर दिया, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। और ऐसा वीडियो आपका यूट्यूब पर कहीं मिलने वाला नहीं है, अगर मिल जाए तो मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली चीज़, आप ये चीज़ आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, अपने लैपटॉप पीसी से भी कर सकते हैं। मैं लैपटॉप से इसलिए बता रहा हूँ कि मुझको थोड़ा रिकॉर्डिंग करने में थोड़ा आसान होता है। आप मोबाइल से भी काम कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम कोई इशू नहीं है। पहली चीज़, आपको गूगल में जाना है। गूगल में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है UPPCL। गूगल में जाएंगे, यहाँ पर आप टाइप करेंगे UPPCL, पहला ऑप्शन आ जाएगा W W dot U P P C L dot O R G. Link description में है, आप डायरेक्टली भी ओपन कर सकते हैं, लेकिन UPPCL डालेंगे तो आ जाएगा। पहली चीज़ यहाँ पर जैसे ओपन करेंगे, ये आपका डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। आप मोबाइल से भी खोल लें, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में ही यहाँ पर देखेंगे तो नीचे थोड़ा आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रामीण क्षेत्र के लिए अपना नया खाता नंबर जाने। पहले से बताऊंगा आपको खाता संख्या कैसे चेक करना है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में अभी तक बिजली का बिल नंबर अकाउंट नंबर 12 अंकों का होता था, शहरी क्षेत्रों में 10 अंक का होता था। वही चीज़ अब ग्रामीण क्षेत्रों में भी कर दिया गया है। अब वो चीज़ें आपका 10 अंक कर दिया गया है, 12 अंक का हटाकर। तो वही 12 अंक वाला जो आपका अकाउंट नंबर है उसी से आपका 10 अंक वाला निकल जा रहा है। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ ग्रामीण क्षेत्र के लिए अपना खाता नंबर जाने, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देंगे, अब उसके बाद क्या करना है, चलिए मैं थोड़ा इसको मैं जूम कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर लिखा है डिस्कॉम। डिस्कॉम मतलब आपका डिस्कॉम कौन सा है। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा प्रदेश है तो इसमें 4 डिस्कॉम है। जैसे मान लीजिए जैसे उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा है तो इसको 4 भागों में बांट दिए हैं, पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड और दक्षिणांचल है और पश्चिमांचल है। तो मैं किसी किसी का आप चेक कर लें। चलिए मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मध्यांचल का मैं चेक कर दे रहा हूँ, कोई भी हो उससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपका पुराना 12 अंक वाला खाता संख्या डालना। चलिए मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। ये देखिए वहाँ पर मैंने एक लोग का 12 अंक को यहाँ पर पुराना वाला बिजली बिल नंबर डाल दिया। अब मैं यहाँ पर कैप्चा डाल दे रहा हूँ, उसके बाद व्यू पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे वह व्यू पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर कुछ चीज़ें लिख कर आ जाएगी। अब आपके लिए देखो कितनी खुशी की बात है कि एक क्लिक में आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए पुराना वाले लिखा है old 12 digit account number, उससे आपको कोई लेना देना नहीं, उससे आप नया बिजली बिल निकाल सकते हैं और नए वाले बिजली का बिल से ही अब नया बिजली का बिल जमा हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर ये new ten digit account number दिया गया है, ये इसको देखिए यहाँ पर इसको आप कॉपी कर सकते हैं, ये 10 अंक का है और यहाँ पर आपका नाम लिख कर आ जाएगा, इसको आपको नोट कर लेना है। वहीं पर अगर भुगतान आपको यहीं पर करना है तो ये नीचे आएंगे, 10 अंकों वाले खाता संख्या से अपने बिल का भुगतान करने के लिए यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अभी और चीज़ें मैं बताऊंगा, वीडियो में बने रहिएगा आपका भी। अब उसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखा सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, इस पर आपको क्लिक कर देना आपका जिला कौन सा है। जैसे मान लीजिए आपका मेरा जिला रायबरेली है तो मैं आर ए लिखूंगा, रायबरेली आ जाएगा। जो आपका जिला हो वो आप लिख सकते हैं, एक दो डिजिट वो आ जाएगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर वो जो लिखा दस अंक का उसको लिख दीजिए आप, यहाँ कॉपी कर दिए, जो भी चीज़ आप करना चाहें वो चीज़ कर दें, कोई प्रॉब्लम कोई इशू नहीं है। मैं यहाँ पर कॉपी मार दे रहा हूँ और यहाँ पर ले जाकर सीधा मैं इसे पेस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक। उसके बाद मैं कैप्चा डाल लूँगा, कैप्चा डालने के बाद व्यू पर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही व्यू पर क्लिक कर दूंगा मेरा बिजली का बिल खुलकर आ जाएगा। ये देखिए बिजली का बिल खुलकर आ जा रहा है। यहाँ पर ये अट्ठाईस सौ सतहत्तर रुपये आपका जो बिल होगा वो आपका शो कर रहा होगा। उसके बाद यहाँ पर जमा करने के लिए यहाँ पर आप कभी ये नेट बैंकिंग दिया गया है, you net banking से आप जमा कर दें, कोई प्रॉब्लम नहीं, सबसे सेफ है। लेकिन आप यूपीआई, फ़ोन पे, गूगल पे के माध्यम से यहाँ पर बिजली का बिल न जमा करिया करें। बहुत उसको कभी कभार चौबीस से अड़तालीस घंटे लग जाते हैं, दो घंटे लग जाती, दो दिन तीन दिन लग जाते हैं, वेरीफाई ही नहीं होता है। आप एटीएम से, डेबिट कार्ड से पेमेंट कटाएं, नेट बैंकिंग से कटाएं, वो ज़्यादा चीज़ रहता है। यहाँ पर देखो ये लिखा गया है, ये इस पर क्लिक करके आप जमा कर सकते हैं। वो चीज़ें मैं आपको बात बताऊंगा, पहले मैं चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको देखना है क्या जो मेरा अट्ठाईस सौ सत्तर रुपये बिल आया है सही आया है कि गलत आया है। बिना चेक किए आपको बिल कभी जमा नहीं करना है। तो इस पर व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे, जैसे व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में ओटीपी जाएगा। आपका मोबाइल पड़ा हुआ सभी का केवाईसी हो चुका है, सबके बिजली बिल में मोबाइल नंबर लिंक हो गया है। तो यहाँ पर देखिए इस वाले मोबाइल में आपका ओटीपी गया है, यहाँ पर ओटीपी डालकर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। मैं वीडियो को यहीं पर रोक दे रहा हूँ क्योंकि अभी मैं आगे बताऊंगा। ये तो हो गया जब आप अपना अकाउंट नंबर निकालते हैं वहां से जमा करने के लिए। अभी इसको यहीं पर आने के लिए आप डायरेक्टली कैसे आ सकते हैं वो चीज़ बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको मैं सारी चीज़ें मैं इसको कट कर दे रहा हूँ, ठीक है ना, सारी चीज़ें मैं कट कर दे रहा हूँ। ये अब आपको गूगल में क्या सर्च करना है, यहाँ पर लिखना है बिजली का बिल, बिजली बिल यूपी, इतना आप डाल देंगे बस, लिंक डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग खाता संख्या निकाल लिए हैं, उसके बाद उनके पास दस अंक वाला खाता संख्या है, केवल आपको बिजली का बिल जमा करना है, तो वो चीज़ बता रहा हूँ कैसे करना है। गूगल में जाना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है बिजली का बिल, या लिख देना है बिजली बिल यूपी, पहला ऑप्शन आ जाएगा Uppcl online dot com, ये पे बिल होम, इस पर क्लिक कर देंगे। पहला लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली आप उस पर भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर भी वही चीज़ सेम चीज़ यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आपको जिला अपना सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर दस अंकों वाला अकाउंट नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डालकर यहाँ पर व्यू पर क्लिक कर देना है। अब आप मोबाइल नंबर से भी आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं, यहाँ पर अकाउंट नंबर ना डालें, सीधा मोबाइल नंबर डालें, तभी आपका बिजली का बिल खुल जाएगा। चलिए मैं सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद बताऊंगा हाँ बिल जो जमा कर रहा हूँ वो सही जमा कर रहा हूँ गलत जमा कर रहा हूँ। कैप्चा डालकर व्यू पर क्लिक कर दें। अब यहाँ पर देखिए चार सौ छियासी रुपये इनका जमा करने के लिए आ रहा है, लेकिन जमा करने से पहले मैं चेक करूंगा बिजली का बिल सही आ रहा है गलत आ रहा है। व्यू बिल पर क्लिक करूंगा ऐसे तो आपके मोबाइल में ओटीपी चला जाएगा। ये आपके मोबाइल ये नंबर दिखा देगा, इसी नंबर ओटीपी गया, ओटीपी डालकर सबमिट करेंगे तो आपका पीडीएफ खुल जाएगा। यहाँ पर ओटीपी जो जाता है चार अंक का जाता है, ओटीपी डालकर यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर अब ओटीपी आपका दोबारा नहीं लेगा, यहाँ पर व्यू बिल पर आपको क्लिक कर देना है दोबारा।
ये आपका पीडीएफ खुल गया। अब ये चीज़ें मैं जो बताने जा रहा हूँ, अब ये चीज़ आपको समझ, देखो बिल जमा करना आसान है, कोई बड़ी बात है नहीं, लेकिन अगर आप एक बार देख लेंगे वीडियो तो आपको हमेशा के लिए पूरी लाइफ के लिए प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैं आपको डिटेल में समझाने चल रहा हूँ कौन सी चीज़ क्या है। ये पीडीएफ खुल गया है आपका, ये देखिए आ, आपको आसानी से समझाने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर डिवीजन लिखा रहेगा, जैसे मेरा लिखा है मध्यांचल विद्युत, आपका पूर्वांचल हो, पश्चिमांचल हो, दक्षिणांचल हो, उससे कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर सबसे पहले लिखा उन्नीस सौ बारह, ये आपका uppcl का हेल्पलाइन नंबर है, इस पर आप कंप्लेन शिकायत कुछ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद ये व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, ये uppcl विभाग का ही व्हाट्सएप नंबर है, उस पर भी आप अपनी कंप्लेन कर सकते हैं। फिलहाल सुनवाई करते हैं नहीं, बिजली वाले बढ़कर आता है, वो कहते हैं यहाँ पर चेक कराओ, वहाँ पर चेक कराओ। फिलहाल वो नंबर दे दिए हैं, आप इसमें मैसेज भेज सकते हैं अपनी बात रखने के लिए। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा मैं इसे और जूम कर दे रहा हूँ। यहाँ पर अकाउंट नंबर है, ये दस अंक का आपका अकाउंट नंबर दिखाएगा, उसके नीचे यहाँ पर नेम दिखाएगा, ये डिवीजन आपका दिखाएगा जो आपका डिवीजन होगा। उसके बाद जैसे अब इसके बाद यहाँ पर उपखंड दिया गया है, उपखंड ये दिया गया है, जैसे मान लीजिए कि आपके एक तहसील में कई होते हैं, एक दो तीन चार डिवीजन होते हैं, वो भी दिखा देता है कि हाँ कितने डिवीजन है, कितने फीडर हैं, वो चीज़ दिखा देता है, उससे कोई आपका इशू है नहीं। फिलहाल ये स्वीकृत भार आपका कितने किलो वाट का कनेक्शन है, तो एक किलो वाट का कनेक्शन है, ये दिखा देगा। यहाँ पर एक किलो वाट का है, दो किलो वाट का है, कमर्शियल घरेलू, वो चीज़ दिखा देगा फिलहाल। ये आपका मीटर क्रमांक संख्या है, ये चीज़ आपका दिखा देगा। ये आपका पता है पूरा दिखा देगा। ये सप्लाई टाइप यहाँ पर होता है, ये सप्लाई टाइप होता है, ये विद्युत विभाग वालों का कोड होता है, इससे आपका कोई लेना देना है, है नहीं। फिलहाल ये इस चीज़ से बिल अक्षांश देशांतर से इससे कोई लेना देना है नहीं, ये वो चीज़ है अक्षांश देशांतर। जैसे मान लीजिए जहाँ पर आपका मीटर लगा हुआ है घर का, वो आपका मैप में किस जगह पर है, वो कोई एक्यूरेट जाके आपके घर के पास अगर बिल दिखा निकालता है तो दिखाता है कि हाँ किस दिशा में अक्षांश देशांतर, वो ये चीज़ है, उससे कोई लेना देना आपका नहीं है। उसके बाद यहाँ पर स्कैनर से आप डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन कभी कभार स्कैनर से मैं आपको राय नहीं दूंगा क्योंकि कभी कभार बिल फंस जाता है। उसके बाद यहाँ पर संयोजन तिथि है, यहाँ पर यानी कनेक्शन डेट, जब आपका कनेक्शन हुआ था वो तारीख यहाँ पर दिया गया है। अब नीचे आएंगे, अब थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ में आगे बढ़ने वाला हूँ, वो आपके लिए खास हो सकती है। यहाँ पर बिल संख्या दिया गया है, यहाँ पर देखो बिल आधार, अगर यहाँ पर ओके, अगर यहाँ पर ओके लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि हाँ बिजली बिल चेक कर मीटर रीडर आपके घर आकर बिजली का मीटर चेक किया है, उसके बाद उन्होंने डाला है। ये चीज़ें अगर ओके लिखा रहता है तो वो चीज़ होती है। ये कब तक आपको देना है, ये डेट लिखा है कि कब आपको जमा करना है। और उसके बाद नीचे यहाँ पर आएंगे विच्छेदन तिथि, यानी इस तारीख तक आपको बिल हर हाल में जमा कर देना है, ये चीज़ यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर बिल कितनी दी गई है कि हाँ बिल आपका कब निकाला गया है, यानी मीटर रीडर आपके घर कब आया था, तो ये तारीख यहाँ पर दी गई है। उसके बाद डिमांड कितना है, एक किलो वाट का है यहाँ पर। उसके चीज़ मैं बताऊंगा कि इस बार कितना छूट मिला है आपको, तो तीन रुपये पचहत्तर पैसे आप में जो मिला होगा वो मैं एक एग्जाम्पल समझा दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर बिल माह दिया गया किस माह का है। उसके बाद ये प्रोग्रामी सब्सिडी है, यहाँ पर कि होता है कि अब तक आपको टोटल कितना सब्सिडी दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, वो चीज़ यहाँ पर लिख कर आती है। इससे कभी एक्यूरेट लिख कर आता है नहीं। फिलहाल ये इस समय आपको कितना बिजली का बिल देना है वो चीज़ लिख के आता है कि यहाँ पर इतना बिजली का बिल आपको देना है। और कितना यूनिट आपका बिल चला है यहाँ पर एक महीने के, जैसे मान लीजिए इनका पचास यूनिट चला है बिल एक महीने का है, वो चीज़ें यहाँ पर लिख कर आ जाती हैं। उसके बाद नीचे आइए, अब आपको और चीज़ें मैं दिखाता हूँ थोड़ा एक्सप्लेन में, यहाँ पर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं।
यहाँ पर लिखा एनर्जी चार्जेज, एनर्जी चार्जेज मतलब ऊर्जा प्रभार, यानी आपका तीन सौ पच्चीस रुपये आपका बिजली का बिल आया है। इसमें गवर्नमेंट की तरफ से आपको एक सौ पचहत्तर रुपये की सब्सिडी मिली है, आपको बिजली का बिल एक सौ पचास रुपये जमा करना है। पहली चीज़ हो गया, एक महीने की बता रहा हूँ, ये समझ लीजिए कि इस बार से दो सौ बारह रुपये यहाँ पर इनका आया है, तो दो सौ बारह रुपये किस हिसाब से आया है ये चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर तीन सौ पच्चीस रुपये आपका एक महीने का बिजली का बिल हुआ, एक सौ पचहत्तर रुपये गवर्नमेंट ने आपको छूट दिया है सब्सिडी, एक सौ पचास रुपये आपका ये बिल आया है, ठीक। उसके बाद फिक्स मांग प्रभार, यानी यहाँ पर डिमांड चार्ज गवर्नमेंट लेती है पचास रुपये, वो आपसे लिया है, एक सौ पचास आपका बिल आया है, डिमांड चार्ज आपसे लिया गया है, यानी आपका ये आपका पचास रुपये आया है। आप में जितना आया होगा वो आप देख सकते हैं, ठीक। एक सौ पचास और ये पचास दोनों को जोड़ेंगे दो सौ रुपये हो गया। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, इसमें अब कुछ नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर दिया गया है ये विद्युत कर, इलेक्ट्रिसिटी कर यहाँ पर दिया गया, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी आपका दिया है दस रुपये, ये हो गया। तो यानी एक सौ पचास ये और पचास ये दो सौ हो गया, दस ये हो गया दो सौ दस रुपये, ठीक। उसके बाद यहाँ पर ये लिखा, उसके बाद यहाँ पर और नीचे चले इसमें आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ वर्तमान विलंब भुगतान अधिकार, ये आपका दिया है दो रुपये निन्यानवे पैसे, ये आपका भुगतान चार्ज ये ले रहे हैं, ये आपका ये टोटल ले रहे थे। फिलहाल इसमें किस हिसाब से दिए हैं वो तो नहीं एक्यूरेट दिए हैं, लेकिन ये वाला जो दिए हैं ये दो रुपये निन्यानवे पैसे आपका ये बिजली का विलंब लेट लिए हैं, शुल्क लिए हैं। तो एक सौ पचास रुपये ये, पचास ये हो गया दो सौ रुपये, दस इस रुपये ये हो गया दो सौ बारह रुपये और लेट शुल्क ये हो गया आपका। तो यानी इससे जोड़ा जाए तो दो सौ बारह रुपये निन्यानवे पैसे ये आपका एक महीने का बिल बना जाके। इस तरह से बिजली का बिल चेक किया जाता है। और पिछले महीने का ये बिजली का बिल इनका ये दो सौ इकहत्तर रुपये आपका जो हो देख लीजिएगा। तो ये पिछले महीने का बिजली का बिल है और ये उसका लेट पेमेंट ये है चार रुपये उनतालीस पैसे। इस दोनों का स्वाभाविक चीज़ अगर इसको इसको जोड़ लेंगे तो ये हो जाएगा दो चार सौ नवासी रुपये। यहाँ पर पिछला बिल आपका दिखा देगा, यहाँ पर इस महीने का बिल दिखा देगा, दोनों जोड़कर टोटल ये हो गया आपको, ठीक। नीचे चलिए, अब आपको मैं बताता हूँ कुछ चीज़ें और। यहाँ पर मीटर बर्ज नंबर दिया गया है तो इसमें आपका बिजली का बिल नंबर, मीटर नंबर डाल देते हैं। इसमें स्टेटस में ए ही रहता है कि हाँ सारी चीज़ें करेक्ट हैं। वहाँ पर ए का मतलब हो जाता है कि हाँ एक्शन लिया गया है, इसमें मतलब चेक किया गया है, वो चीज़ें होती हैं। और रिमांड डिमांड इसका कोई मतलब है नहीं। प्रीवियस बिजली का बिल आपका पिछली बार महीने कब निकाला गया वो तिथि यहाँ पर लिखी रहती है। और पिछले महीने जब निकाला गया था बिजली का बिल उस समय आपका कुल कितना किलोवाट चला था वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये कितना किलोवाट चला था वो दिखा। इस महीने आपका मीटर का कब हुआ था चेक, ये आपको यहाँ पर लिखा है कि इस महीने यहाँ पर इतनी तारीख को आपका मीटर यहाँ पर ये निका, बिल निकाला है। अब यहाँ पर मीटर की करंट समय इतने में रीडिंग, जैसे मान लीजिए पिछले महीने चौदह सौ साठ यूनिट चला था, इस महीने यहाँ पर इनका पंद्रह सौ दस यूनिट चला है, दोनों को बीच का अंतर पचास यूनिट है, यानी इस महीने पचास यूनिट चला है। यहाँ पर ये मीटर एम एफ गुणांक होता है कि एक मीटर घर, एक घर में कितने मीटर लगे हैं, एक मीटर लगा है, दो मीटर लगा है, तीन लगा, एक लगा रहता है, एक दो लगा रहता है, दो, ये मीटर गुणांक होता है, वो चीज़ होती है। पचास किलोवाट इनका चला है यहाँ पर और एक महीने का यहाँ पे बिल है, ओके है, मतलब ओके मतलब है कि हाँ बिजली का बिल एकदम सही एक्यूरेट मीटर रीडर के द्वारा निकाला गया है।
ये चीज़ें हो जाती हैं। फिलहाल वो चीज़ें पूरा जोड़ के यहाँ पर लिखा गया है, यही चीज़ें होती हैं। उसके बाद यहाँ पर और यहाँ पर लिख गया है टोटल पचास यूनिट आपका एक महीने में चला है और नीचे यहाँ पर कुछ रहता है नहीं। फिलहाल आपका टोटल यहाँ पर ये एक महीने का बिजली का बिल यहाँ पर नेट करंट बिल पेमेंट यहाँ पर दिया रहता है। ये आप ये समझ गए, इस चीज़ को मुझे समझाना ज़रूरी था। बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं क्या सही है क्या गलत है, वो चीज़ मैंने समझा दिया। आप एक दो बार देख लेंगे समझ जाएंगे। कुछ इसमें ज़्यादा खास है नहीं। एक इसमें ये देखना रहता है कि हाँ ये ओके है, ये चीज़ देखना रहता है। यहाँ पर आपको अपना नाम देखना रहता है। उसके बाद यहाँ पर ये बिल देखना रहता है, कितना छूट दिया गया है, कितना सब्सिडी दिया गया है, कितना लेट पेमेंट लिया गया है, वो चीज़ देखना रहता है। बस केवल आपका। और एक मेरा एक महीने में कितना वाट चला, पिछले महीने मेरा कितना चला था ये देखना रहता है, कितना चला था, इस महीने कितना मीटर चला ये देखना। अब चलिए मैं बताता हूँ आपको इसको जमा कैसे करना है। तो जमा करने के लिए आपको यहाँ पर होम पे चलता हूँ। होम जमा करने के लिए यहाँ पर इसको मैं कट कर देता हूँ। मैं चलता हूँ यहाँ पर दोबारा आपको मैं डालता हूँ बिजली का बिल यूपी, बिजली बिल यूपी डाल देता हूँ। पहला ऑप्शन आ जाता है uppcl online dot com, ठीक, उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ से मैं दोबारा अपना यहाँ पर जिला सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं अपना अकाउंट नंबर डाल दूंगा। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा डाल दूंगा। कैप्चा डालने के बाद मैं व्यू पर क्लिक कर दूंगा। जब मैं व्यू पर क्लिक कर दूंगा पूरा बिजली का बिल खुलकर आ जाएगा। अब मुझे जमा करना है तो मैं हमेशा एटीएम से अपना जमा करता हूँ। डेबिट कार्ड हमेशा सिक्योर रहता है, आसानी से यहाँ पर बिजली का बिल जमा हो जाता है। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड इस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर आएंगे और उसके बाद यहाँ पर अपना ऑनलाइन रिसिप्ट यहाँ पर आ, अपना पिछले महीने का यहाँ पर रसीद देख सकते हैं, व्यू इस पर क्लिक कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखें, लेकिन अभी मैं फिलहाल कैसे जमा करना है वो चीज़ बताता हूँ। सबमिट पर मैं क्लिक कर दूंगा। जब सबमिट पर क्लिक कर दूंगा यहाँ पर आपका डिस्काउंट खुल कर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका ज़िले का नाम, आपका अकाउंट नंबर, आपका नाम, अपना चाहे ईमेल आईडी आप डाल सकते हैं, ना डालने कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको डालना हो डाल दीजिए। चलिए फिलहाल डालने का ऑप्शन मैंडेटरी किया गया तो मैं डाल दे रहा हूँ। इसमें आपके ईमेल पर आपका बिजली का बिल चला जाएगा, पीडीएफ चला जाएगा। अब मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं सबमिट पर क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर नीचे आऊँगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा सबमिट का ऑप्शन दिया गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोबारा डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड साइज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा था। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है क्रेडिट कार्ड से भी जमा कर दीजिए। क्रेडिट कार्ड से अगर आप जमा करते हैं तो छूट मिलता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कहूँगा रिकमेंड आप डेबिट कार्ड से काटें। यहाँ पर कार्ड पूरा नंबर डाल देना है अपने एटीएम का। यहाँ पर आपका कार्ड का एक्सपायर हो रहा है वो आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना सीवी कोड डाल देंगे। यहाँ पर आपको अपना नाम करके मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। किसी भी एटीएम से आप पेमेंट कर सकते हो, कोई इसका इशू नहीं है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद उसके बाद एक बार कंफर्मेशन का ऑप्शन आएगा, प्रोसीड विथ पेमेंट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल में ओटीपी जाएगा, ओटीपी को डालकर यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। ओटीपी डालने के बाद सबमिट कर देंगे। आपको अब यहाँ तक तब तक वेट करना है जब तक पेज रिडायरेक्ट ना हो जाए, क्योंकि बिजली का बिल जमा करते समय फंसता बहुत है। अब यहाँ पर देखिए बिजली का बिल जमा हो गया है। Your payment has been successfully completed. यहाँ पर रिसिप्ट नंबर भी आ गया। आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट सबसे पहले ले लें, डायरेक्ट ना प्रिंट हमारे स्क्रीनशॉट इसका ले लें। उसके बाद इसको अब प्रिंट पर क्लिक कर दें। जैसे प्रिंट पर क्लिक कर देंगे तो अब ये आपका प्रिंट यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर देखो अब नए तरीके से यहाँ पर हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये केवल इतना ही निकलेगा इस बार यहाँ पर।
देखिए जहाँ पर बिल नंबर है, ये यहाँ पर बिल नंबर है जो जमा किया है, सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। प्रिंट पर क्लिक कर देंगे तो केवल इतना ही केवल निकल रहा है इस बार। पिछली बार क्या होता था, पूरा एक खर्रा निकल के आता था, अब ये चीज़ें निकल के आ रही। फिलहाल प्रिंट पर क्लिक कर दूंगा, इसको मैं पीडीएफ के रूप में सेव कर ले रहा हूँ। चाहे प्रिंट आउट निकाल के आप कस्टमर को दे दें, चाहे खुद अपना निकाल रहे हैं तो अपने आप रख लें। मैं सारी चीज़ें मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ। दोबारा मुझे चेक करना हो तो चलिए मैं बिजली बिल यूपी चेक करता हूँ। उसके बाद पहला ऑप्शन उसी तरह आ जाएगा, यूपी ई पी सी एल online. उसके बाद यहाँ पर अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है। जिला सेलेक्ट करने के बाद सेम उसी तरह आपको करना है। जिला सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर डाल के व्यू पर क्लिक कर देंगे। जैसे व्यू पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका अगर कैप्चा गलत रहेगा तो नहीं खुलेगा। यहाँ पर इसको डाल के उसके बाद यहाँ पर इसको ओपन कर देना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिखा रहा है, अब यहाँ पर आपका ड्यू डेट अभी वही दिखा रहा है। अभी आपका पेमेंट जो हो गया अभी यहाँ पर देखेंगे तो अभी वही दिखा रहा है, लेकिन इसको अपडेट होने में थोड़ा टाइम लग जाता है। जैसे आप बिल जमा कर देंगे कुछ टाइम लगेगा बिल अपडेट होने में, आपको वेट कर लेना है। उसके बाद अगर आपको बिल जमा किए हैं उसका अगर यहाँ पर पेमेंट रिसिप्ट चेक करना है तो यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर लिखा है you can view your last online payment receipt है, तो क्लिक here पर इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपना डिवीज़न सेलेक्ट करना है, कौन सा मध्य डिस्कॉम मध्यांचल है कि रूरल है जो हो आपका पश्चिमांचल, उसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अकाउंट नंबर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा डाल के आपको यहाँ पर व्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे व्यू पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका नाम लिख के आ जाएगा। पेमेंट रिसिप्ट इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देंगे तो ये पूरा एक बार फिर खुल के आ जाएगा। थोड़ा नेटवर्क का इशू है। टोटल अमाउंट रिसिप्ट इतना ये यहाँ पर दिखा हुआ आपका, ये रसीद इसको निकाल भी सकते हैं, ऐसे भी चेक कर सकते हैं। प्रिंटेड डेट यहाँ पर डेट लिखा हुआ है, ठीक। तो आप बताइए आपको कितनी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। पहली प्रॉब्लम ये सॉल्व हो गई कि आपको कैसे चेक करना है कि मेरा बारह अकाउंट नंबर का जो अकाउंट नंबर उसको दस नंबर में कैसे निकालना है, क्योंकि अब दस नंबर से ही बिजली का बिल जमा हो रहा है। दूसरा आपको मैंने ये बता दिया बिजली का बिल कैसे चेक करना है, पूरा डिटेल में वो बता दिया। तीसरा मैंने ये बता दिया कि आपको बिजली का बिल कैसे जमा करना है। उसके बाद मैंने चौथी चीज़ ये बता दी कि आपका कैसे बिजली का बिल दोबारा प्रिंट आउट निकालना है। ये चीज़ें हैं, फिलहाल मैंने सारी चीज़ें आपको बता दिया है। इसके बाद अभी भी यूपी पी सी एल से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो आने वाली हैं, तो चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। Pankaj Online मेरा चैनल ऑनलाइन रिलेटेड चीज़ें बताता है, आपको हंड्रेड परसेंट करेक्ट और जेन्युइन चीज़ बताता है, कुछ गलत जानकारी नहीं देता हूँ। आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं, पंकज गाँव वाला मेरी instagram I D है, मेरा ब्लॉग चैनल है पंकज गाँव वाला, आप उसको एंटरटेनमेंट के लिए भी आप उसको सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you so much.